Hi everyone, welcome to Medical at Ease. आज हम MDCAT biology first year के मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम्स और इंपॉर्टेंट टेबल्स को देखेंगे, जिसमें से हर साल इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आते हैं। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला जो हमारे पास चैप्टर है फर्स्ट ईयर, जो हमारे syllabus के अकॉर्डिंग है, वो हमारे पास है बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स। इसमें हमारे पास एक ये पहले पेज पर ये एक टेबल दिया गया है जिसमें हमारे पास केमिकल कंपोनेंट्स बताए गए हैं और उनके आगे परसेंटेजेस बताए गए हैं कि वो मैमेलियन सेल्स में कितने होते हैं एंड बैक्टीरियल सेल्स में कितने होते हैं। तो इम्पोर्टेंट इनमें से जो है हमारे पास वो है वाटर। वाटर अगर एमसीक्यू में पूछा गया जाए कि which of the following is most abundant inorganic chemical component, तो वो हमारे पास है वाटर। वाटर हमारे पास इनऑर्गेनिक कंपोनेंट है जो both bacterial and mammalian cell में इक्वल अमाउंट में प्रेजेंट होता है। देन अगर हम प्रोटीन की बात करें, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है कि आता होता है कि which of the following is most abundant organic component in cell, तो हमारे पास जो प्रोटीन होता है ये मोस्ट अबंडेंट ऑर्गेनिक हमारे पास कंपोनेंट होता है। जैसे कि मैमेलियन सेल में ये 18% होता है और बैक्टीरियल सेल में 15% होता है। देन नेक्स्ट बात करें तो हमारे पास नेक्स्ट है एक इम्पोर्टेंट जो बॉक्स है हमारे पास वो ये है कि covalent bond result when two or more atoms complete their electron shells by sharing electrons। ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे अगर हम देख रहे हैं कि कार्बन, कार्बन एक टेट्रावेलेंट है, इसको भी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये एमसीक्यूज बनकर आ सकता है पेपर में। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं तो आगे हमारे पास है यहाँ पर कि यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट्स का के टॉपिक में हमारे पास कार्बोहाइड्रेट्स का फॉर्मूला हमें आना चाहिए C X H two O Y हमारे पास ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मूला है। नेक्स्ट हमारे पास जो आगे बॉक्स है वो हमारे पास है कि जो बॉक्स के नीचे ये लाइंस लिखी हुई हैं कि structure of glyceraldehyde are three carbon sugar हमारे पास ग्लिसराल्डिहाइड का स्ट्रक्चर होता है। और अगर हम आगे नेक्स्ट बात करें तो the aldehyde forms is glyceraldehyde and ketonic form हमारे पास डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन। इस तरह से भी पूछा जा सकता है which of the following is ketonic form, तो वो हमारे पास है डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन हमारे पास एक कीटोनिक फॉर्म है। ये हमारे पास मोस्ट इंपॉर्टेंट फिगर की जो हमारे पास लाइंस हैं पेपर में बनकर आ सकती हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फिगर या बॉक्स है वो हमारे पास है कि जो राइबोज है, राइबोस एक पेंटोस शुगर है। ये भी पेपर में आ सकता है कि राइबोस क्या है, तो राइबोस हमारे पास एक पेंटोस शुगर है एंड ग्लूकोज जो हमारे पास है ये एक हेक्सोस शुगर है। नेक्स्ट बात कर रहे हैं तो नेक्स्ट पेज पर हमारे पास ये दो डायग्राम्स दी गई हैं, जिनमें हमारे पास एक राइबोफ्यूरानोज की एक डायग्राम है जिसको हम डी राइबोज भी कहते हैं, और एक हमारे पास डायग्राम दी गई है वो हमारे पास है ग्लाइकोपायरानोज जिसको हम डी ग्लूकोज भी कहते हैं। तो ये हमारे पास एक मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बनकर आ सकता है पेपर में। नेक्स्ट आगे हम डायग्राम की बात कर रहे हैं तो जो हमारे पास इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बनकर आया हुआ है पहले भी हमारे पास यूएचएस के पेपर में, वो हमारे पास है वन डायसेक्राइड। वन डायसेक्राइड को हम सुक्रोज भी कहते हैं। अगर हम अच्छे से ओलिगोसेक्राइड के टॉपिक को पढ़ें तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि डायसेक्राइड इज ए सुक्रोज। तो हमारे पास वन डायसेक्राइड को हम वन टू ग्लाइकोसिडिक लिंकेज भी कहते हैं। जैसे कि ये क्वेश्चन यूएचएस में आया हुआ है, the bond form between glucose and fructose form sucrose, जिसको हम डायासेक्राइड भी कहते हैं, इज, तो वो हमारे पास है अल्फा वन टू ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है हमारे पास। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज की बात कर रहे हैं तो वो हमारे पास नेक्स्ट एक बॉक्स दिया गया है, तो वो फिगर है हमारे पास फिगर 2.7, नई बुक्स में ये पेजेस हो सकते हैं। तो फिगर हमारे पास 2.7 में हमारे पास लिखा हुआ है कि triglycerol is composed of one glycerol and three fatty acid molecules. तो ये जो फिगर के नीचे ये जो लाइन लिखी हुई है ये हमारे पास मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, आप इसको हाईलाइट कर लीजिए और इसको अच्छे तरीके से याद कर लें। नेक्स्ट हमारे पास जो एक बॉक्स दिया गया है इसमें हमारे पास जैसे कि उनके स्ट्रक्चर्स, एसिड एसिड्स के स्ट्रक्चर और उनके कार्बन्स बताए हुए हैं। जैसे कि एसिटिक एसिड हमारे पास टू कार्बन होता है और ब्यूटारिक एसिड ये फोर कार्बन हमारे पास होता है। नेक्स्ट हमारे पास है पामिटिक एसिड, ये सिक्सटीन कार्बन होता है, और पामिटिक पामिटिक एसिड के जो हमारे पास टेन एंड नाइन कार्बन के दरमियान हमारे पास अनसैचुरेटेड बॉन्ड प्रेजेंट होता है। ये भी एमसीक्यू पेपर में आया हुआ है। और अगर हम नेक्स्ट बात करें कि ओलिक एसिड जो हमारे पास होता है ये एटीन कार्बन का एटीन कार्बन से बना होता है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं इसके जो नीचे पॉइंट लिखा हुआ है वो हमारे पास लिखा है some fatty acid with carbon two to eighteen are shown, यहाँ पे दिए गए हैं। Then oleic acid oleic acid जो हमारे पास है ये एक अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है। नॉट, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि not not a double bond between C carbon nine and carbon ten. Then next है other fatty acid are saturated. Oleic acid के अलावा जो हमारे ऊपर डिस्कस की गई हैं acetic acid, butyric acid and palmitic acid, ये हमारे पास तीनों सैचुरेटेड है एक्सेप्ट ओलिक एसिड। इस तरह से भी पेपर में आ सकता है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हमारे पास एक इम्पोर्टेंट स्ट्रक्चर्स गिवन है, जैसे कि फॉस्फोफैटिडाइल कोलिन हमारे पास दी गई है, इसको लेसिथिन भी कहते हैं। इसमें one one unsaturated fatty acid present होता है लेसिथिन में। तो देन हम बात करें कि जो पोलर इसका हेड पोलर होता है जिसको हम हाइड्रोफिलिक कहते हैं, और जिसके जो इसके नीचे हमारे पास हाइड्रोफोबिक इसकी टेल होती है, इसकी टेल कार्बन टू कार्बन की वजह से इसकी टेल ये इस तरह से होती है। देन नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं कि phosphatidic acid is composed of glycerol, two fatty acid on carbon 1 and carbon 2 and a, a phosphoric acid on carbon 3 of glycerol। ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे पास एक बुक यहाँ पे फिगर की लाइंस दी गई हैं। नेक्स्ट हम अब आगे हमारे पास अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर है। तो अमाइनो एसिड के स्ट्रक्चर के अगर आप नीचे देखें तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि आर में भी हाइड्रोजन एटम एज ग्लाइसिन, तो ग्लाइसिन हमारे पास एक सिंपलेस्ट अमाइनो एसिड है। नेक्स्ट आगे हमारे पास जो इम्पोर्टेंट स्ट्रक्चर है वो यहाँ पर हमारे पास एक C N carbon and nitrogen का एक बॉन्ड शो किया गया है जिसको हम एक ग्लाइसलाइलिन डाईपेप्टाइड भी कहते हैं। ग्लाइसलाइलिन पेपर में इस तरह से एमसीक्यू आ सकता है कि ग्लाइसलाइलिन ऑल्सो नाउन एज, तो आर डायपेप्टाइड भी कहते हैं। नेक्स्ट एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे पास डायग्राम्स हैं, उनमें हमारे पास एक है जो कैरेटिन है, इस कैरेटिन हमारे पास फिब्रस प्रोटीन है और जो हीमोग्लोबिन हमारे पास है ये एग्जिबिट करती है ग्लोब्यूलर प्रोटीन को। नीचे अगर हम इसके बॉक्स के नीचे देखें तो फिगर में लिखा हुआ है कि polypeptide chains in keratin is fibrous protein and haemoglobin globular protein are held together to form respective functional protein. ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हाईलाइट आप इसको कर लें अपनी बुक पर। देन नेक्स्ट हमारे पास देन नेक्स्ट है हमारे पास ये एक इम्पोर्टेंट हमारे पास पॉइंट है कि component of ATP are nucleotide. जो हमारे पास कंपोनेंट ऑफ एटीपी है, हम एटीपी को करेंसी एनर्जी, एटीपी की जो एनर्जी यूज होती है उसको एटीपी को हम करेंसी ऑफ सेल भी कहते हैं। जो component of ATP are nucleotide, ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे पास।